Hello friends, welcome and welcome back to my channel. दोस्तों कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग हमेशा की तरह बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो मैं कुछ अमेजिंग kitchen के tips and tricks लेकर के आ गई हूँ जो मेरे लिए तो काफ़ी हेल्पफुल है। मैं होप करती हूँ कि हमेशा की तरह आपके लिए भी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो, तो चलिए देख लेते हैं आज की सबसे पहली टिप क्या है। तो देखिए यहाँ पे हमने धनिया ले रखा है और जब आप मार्केट से धनिया खरीद करके ले आते हैं तो होता है ना कभी-कभी हम भूल जाते हैं, तो धनिया ना बिल्कुल मुरझा जाती है। तो आप इसको ताज़ा रखने के लिए क्या करें कि आप बोल में पानी रख लें और जितनी भी इसकी जड़ें हैं ना, जड़ों को इसके अंदर डाल दें और रात भर के लिए एटलीस्ट आप इसको छोड़िएगा। फिर आप देखेंगे जैसे ही मॉर्निंग होगी ना, आप देख करके आपको बिल्कुल हैरानी होगी कि जो धनिया बिल्कुल मुरझा गई थी, बिल्कुल मरी हुई सी दिख रही थी, वो बिल्कुल फ्रेश हो गई है। आपको यकीन नहीं आ रहा होगा ना हमारी बातों पे, तो आप एक बार करके देखिएगा और नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपने जो सुझाव हैं, जो आपको रिजल्ट्स मिले वो शेयर करिएगा। तो मैं होप करती हूँ कि टिप अच्छी लगी होगी। देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो देखिए यहाँ पे हमने बॉटल का एक पार्ट लिया है, मतलब इसका हमने इस्तेमाल किया था, बाकी ये बचा हुआ था, तो हमने सोचा कि चलो आपके साथ एक और आइडिया शेयर कर देते हैं। तो इसका जो बॉटम है ना उसको इस तरीके से हमें कट कर लेना है, यानी कि हमें एक छल्ले की तरह जैसे कि बैंगल होती है ना उस तरीके से हमें इसे कट करना है। देखिए कुछ इस तरीके से, और जो इसके एजेस है ना उसको अच्छे से बराबर कर लीजिएगा। अब चलिए मैं इसका इस्तेमाल बताती हूँ। जैसे छोटा सा अदरक कूटना होता है, आप इसको ऐसे ही कूटेंगे ना तो ये बहुत ही ज़्यादा इधर उधर उछलता है, तो आप इसके अंदर रख करके कूटेंगे ना तो बिल्कुल अच्छे से ये कूट जाएगा और बिल्कुल उछलेगा नहीं। तो मैं होप करती हूँ कि ये छोटी सी चीज़ आपके मुश्किल से मुश्किल काम को आसान करेगी। अगर आपके लिए ज़रा से भी हेल्पफुल है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो देखिए थंबनेल से आपको पता लग ही गया होगा कि मम्मी की मार से कैसे बचा जाए। तो देखिए जब इस तरीके से पतीला जलेगा ना तो फिर मम्मी की मार ही पड़ेगी। और मेरे साथ भी इतनी बड़ी बात पता नहीं कैसे हो गई, मैं बिल्कुल दिमाग से निकल गई बात कि मैंने चाय चढ़ाई है और चाय बिल्कुल जल गई। जब खुशबू आई तब मैं दौड़ करके गई, तब तक तो चाय तो जल गया था, पतीले का भी बुरा हाल हो गया था। तो हमने सोचा कि चलो ये वाली घटना हर किसी के साथ होती है, तो मैं अगर आपको ये वाली वीडियो शेयर करूँगी या फिर आपको ये टेक्निक बताऊँगी तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो देखिए इसको छुड़ाने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है कि पतीले में ना पानी भर लेना है बिल्कुल ऊपर तक और इसको गैस के ऊपर चढ़ा देना है। जब ये थोड़ा सा गर्म हो जाए तब आपको इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें डालनी है आप ध्यान से देखिएगा। साथ के साथ हमने ना यहाँ पे दूसरी चाय भी चढ़ा दी थी आ, कि मतलब बहुत हंसी सी आ रही थी कि एक चाय बना रही थी और दूसरा जो बर्तन जल गया था उसको छुड़ा रही थी।
तो ये बहुत ही एक लाइन सी बन गई थी तो मेरे को बहुत हँसी आ रही थी। तो हमने चाय तो बनाया। इसके बाद इसमें देखिए क्या करना है कि जैसे ये पानी जब गर्म हो जाए ना अच्छे से तो इसमें डाल देना है बेकिंग सोडा। एक चम्मच के आसपास डाल सकते हैं और एक चम्मच ही आप डाल दीजिएगा वॉशिंग पाउडर। और इसको क्या करना है ना कि अच्छे से उबालना है। आपको पाँच से दस मिनट तक इसको बहुत ही अच्छे से सिम आँच कर दीजिएगा और इसको उबलने दीजिएगा। जैसे ये खूब अच्छे से उबलने लगे तब आप इसको बंद करके ठंडा होने दीजिएगा और जब ठंडा हो जाएगा तब आप इसको धीरे धीरे स्पून की हेल्प से ना आप इसको खुरचेंगे तो ये ईज़िली छूट जाएगा। मतलब आप एक बार बर्तन देख करके ना तो थोड़ा सा होश उठ जाता है कि मतलब कैसे साफ़ होगा इतना जला हुआ। लेकिन जब ये वाला प्रोसेस कर लेंगे ना आप तो ये जो सारी जला हुआ जो पार्ट है ना वो धीरे धीरे करके फूल जाता है और आप चम्मच की हेल्प से इसको रगड़ेंगे तो ये आसानी से छूट जाएगा, आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए यहाँ पे हमने रगड़ दिया था इसको चम्मच से और देखिए कितना ज़्यादा जला हुआ है ये। सब मैंने फेंका और फेंक करके इसको अच्छे से वॉश किया। अब इसको ना जूने से साफ़ करना है, जो थोड़ा बहुत लगा हुआ है, आप इसको थोड़ा सा इसमें वॉशिंग पाउडर या फिर जो भी आपके पास जो जिससे आप बर्तन वॉश करते हैं, थोड़ा सा डाल करके और जूने से आप इसको रगड़ेंगे तो ये एकदम से साफ़ हो जाएगा। तो है ना, ये बहुत कमाल की टिप। तो इस तरीके से अगर आप साफ़ कर देंगे तो मम्मी की मार से तो बच सकते हैं ना। तो इसीलिए हमने इस इस पे थंबनेल लगाया हुआ है कि मम्मी की मार से कैसे बचें। तो कैसी लगी ये टिप हमें ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी तो देखिए इसको तो शेयर करना बनता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए जब कभी भी आप रात को दाल वगैरह बनाते हैं और लेफ़्ट ओवर दाल जो बच जाती है, आप उसका क्या करते हैं, तो आप उस उसको ना आटे में इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे दाल जिसमें है उसी में आप आटा मेज़र करके डालिएगा कि आपको ना एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत ना पड़े, उसी दाल में आटा गून करके बिल्कुल अच्छे से तैयार हो जाए। तो देखिए हमारे पास भी दाल बची हुई थी तो हमने उसमें आटा गून करके रेडी कर लिया था। और ये जो आटा होता है ना, ये इतना ज़्यादा सॉफ्ट होता है कि इसकी रोटियाँ जो होती हैं वो नॉर्मल आटा के कंपेयर में देखी जाए ना तो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती हैं और सॉफ्ट होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगती हैं। तो इस तरीके से आपकी दाल का यूटिलाइज़ भी हो जाएगा और आप, आपकी जो रोटियां हैं वो भी बहुत ही बेहतरीन बनेंगी। इसके बाद आप जैसे रोटी नॉर्मली सेकते हैं वैसे ही सेकिए and it is totally up to you कि आप इस पर क्या लगाते हैं, घी लगाइए, बटर लगाइए और इसको एंजॉय करिए। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो देखिए यहाँ पे हमने मिक्सी का जार लिया है। मिक्सी का जार देखिए हर किसी के घर में रेगुलर इस्तेमाल होता है, लेकिन अब इसकी रोज़ रोज़ तो सफाई हम डीपली कर नहीं सकते, तो आप ना हफ्ते में एक बार या फिर हफ्ते में दो बार ये वाला प्रोसेस ज़रूर करिएगा। आप इसमें गर्म पानी डाल दीजिएगा, बहुत ज़्यादा नहीं, ल्यूकवार्म जो वाटर होता है उतना डालिएगा और इसके बाद से इसमें विम लिक्विड बार डाल दीजिएगा थोड़ा सा।
और बस इसके अंदर थोड़ा सा यानी कि एक चम्मच के आसपास आप वाइट विनेगर जो होता है वो डाल करके और इसको मिक्सी में लगाइएगा और इसको अच्छे से जैसे हम कुछ इसमें शेक वगैरह बनाते हैं ना, वैसे ही आपको इसमें घुमाना है। आप जैसे ही इसको घुमाएंगे ना, आप देखेंगे कि ये जो जार है ना, ये बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाएगा। उतना आप अच्छे से हाथ से भी क्लीन करेंगे ना तो नहीं होगा। तो देखिए कितना ज़्यादा साफ़ हो गया है ये, बिल्कुल आपको डिफरेंस समझ में आ रहा होगा। तो आप कभी भी आपकी मिक्सी गंदी होती है तो इस तरीके से आप हफ्ते में एक दो बार तो ज़रूर कर लीजिएगा। अब देखिए ये जो पानी है ना, पानी को भी हमें बिल्कुल नहीं फेंकना है। ये जो पानी है बहुत ही ज़्यादा काम का है, इसमें वाइट विनेगर डाला हुआ है, साथ के साथ इसमें हमने लिक्विड बार भी डाला हुआ है। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा इजी, मतलब इजी के अलावा आप कुछ भी जैसे सॉफ्ट फैब्रिक होता है वो डाल सकते हैं। इसके बाद से आप क्या करना है कि इस तरीके से आपको कपड़ा डाल करके कोई सा भी और इसमें अच्छे से इसको निचोड़ करके और इससे आप अपने kitchen की सफाई कर सकते हैं। देखिए kitchen में ना कई बार क्या होता है कि हम रोज़ रोज़ कुछ ना कुछ बनाते ही रहते हैं, जिससे मिर्च मसाले की जो खुशबू होती है पूरे kitchen में फैल जाती है, इधर उधर छींटे भी आ जाते हैं। तो आप इस तरीके से अपने kitchen की ना डीप क्लीनिंग कर सकते हैं। इससे अपने स्टोव को भी साफ़ कर सकते हैं, साथ के साथ जो हमारा काउंटर होता है उसको भी साफ़ कर सकते हैं, टाइल्स को भी साफ़ कर सकते हैं। आप देखेंगे इतनी अच्छे से ये चिकनाई दूर करता है और स्मेल तो बिल्कुल भी नहीं होगी, मतलब ज़ीरो परसेंट भी स्मेल नहीं होगी। आप एक बार इसको आजमा के ज़रूर देखिएगा। हमारी बताई हुई जितनी भी टिप होती है ना, मैं ये नहीं कहती कि आप हमारी बातों पे ऐसे ही विश्वास कर लीजिए, आप एक बार उसको ट्राई करिए, फिर आप कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव देने ज़रूर आइएगा। अब क्या करना है कि देखिए ये जो कपड़ा है ये भी बहुत अच्छे से साफ़ हो गया है। तो जो चीज़ें बाहर इस्तेमाल की करते हैं आप, जैसे कि ये जो डब्बे हैं ना ड्राई फ्रूट्स के, मैं नॉर्मली बाहर ही रखती हूँ कि ताकि हर किसी की नज़र पड़े और जिसकी भी पड़े वो निकाल करके इसमें से खा ले, नहीं तो अंदर रखा रहता है फिर वो रखा ही रह जाता है, मैं भी भूल जाती हूँ देना और ये ऐसे कैसे ख़राब भी होने लगता है। तो ये दो तीन चीज़ें ऐसी हैं जो मैं बाहर ही रखती हूँ, तो आप ना इसको भी साफ़ कर लें क्योंकि जो तेल वगैरह उड़ता है इसके ऊपर भी चिपकता है, तो आप इसको भी टाइम टू टाइम इसी से, इसी कपड़े से साफ़ कर लें, एकदम से चमक जाएगा। तो हो गया ना, हमने एक चीज़ बनाई उससे हमने कई सारी चीज़ों की सफाई कर ली। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो, अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, चैनल पे पहली बार आए होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी हिट करिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। और आप कहाँ से देख रहे हैं हमारी वीडियो ये भी ज़रूर मेंशन करिएगा। मिलती हूँ मैं कल की वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.